आम आदमी पार्टी की ओर से कहा जा रहा है कि पंद्रह सालों का जवाब है नहीं BJP के पास, इस वजह से बार बार इस तरह के वीडियो का सहारा लेकर अपने आप को बचाने की कोशिश कर रही है। क्या है इस पर जवाब आपका?
देखिए, पंद्रह साल लोगों ने ही हमें सत्ता में रखा, कॉरपोरेशन में लोगों ने वोट दी, अब भी लोग वोट देंगे और बीस साल होंगे। काम को लोग वोट देते हैं। अरविंद केजरीवाल जी के पास अपने आठ साल को दिखाने का कुछ नहीं है और जो करप्शन उनके सामने आ रही है, ये कोई हम तो ला नहीं रहे। अगर मान लीजिए कल गुलाब सिंह पिटे तो किसने पीटा? आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ताओं ने। क्यों पीटा? क्योंकि टिकट के पैसे लिए थे। आप मुझे याद कराइए, देश में मोहम्मद गद्दाफी को के बाद आपने को ऐसा ध्यान में आपको आता है, जब पब्लिक खुद पीट रहे हो अपने नेता को, तो आपने देखा क्यों? क्योंकि पैसे की लालसा और लालच इतना बढ़ गया अरविंद केजरीवाल जी का, आज वो देश के सबसे अमीर मुख्यमंत्री कहलाते हैं। कैसे बन गया अमीर मुख्यमंत्री? एक साधारण इनकम टैक्स के ऑफिसर, उनके घर पे स्विमिंग पूल पे 20-20 करोड़ रुपया का स्विमिंग पूल पे लगा दिया, 20 करोड़ रुपया स्विमिंग पूल पे।
वो वीडियो हम लोग दिखा रहे हैं जिसको लेकर आप लोगों ने आम आदमी पार्टी को घेरा है जबरदस्त तरीके से।
तो मुद्दे तो नहीं, लेकिन हम तो घेर नहीं रहे, पब्लिक घेर रही है। हम तो केवल और केवल जो पब्लिक कह रही है वो आप तक पहुंचा रहे हैं। अब बताइए, जेल के अंदर सत्येंद्र जैन, उनके करप्ट मंत्री, करप्शन के इल्जाम में जेल में है, ये कहते हैं इनको भारत रत्न मिलना चाहिए। वो एक मसाज करा रहे हैं रेपिस्ट से, जिसके ऊपर पॉस्को बच्चों के साथ रेप करने का, बलात्कार करने के चार्ज में उम्र कैद हुई है। ये कह रहे हैं ये तो फिजियोथेरेपिस्ट है जी, इसको आप रेपिस्ट क्यों बोलते हैं? बताइए, अरविंद केजरीवाल जी एक बच्ची के साथ रेप करने वाले को कह रहे हैं ये रेपिस्ट नहीं है, ये फिजियोथेरेपिस्ट है। अब बताओ, कभी कल्पना की थी कहां से चलेंगे और कितना नीचे गिर जाएंगे? क्या ये बदलाव की राजनीति वो लेके आए थे? हम कोई मुद्दे नहीं, हम तो मुद्दे वो बदल रहे हैं। अगर मान लीजिए चित्रा जी, अब करप्शन के टिकट के पैसे वो लेंगे तो वो कॉर्पोरेशन के टिकट के पैसे कॉर्पोरेशन के इलेक्शन में तो डिस्कशन होगी, कब होगी? हम पहले कर लेते क्या? वो टिकट बेचनी है उन्होंने, हमने पहले तो नहीं करेंगे। अब उन्होंने टिकट बेची, उनको मार पड़ी, अब कल गुलाब सिंह को मार पड़ी, तो क्या करें अब?
ठीक है, हम्म,
अब ना चर्चा करें इस पे। अब गुलाब सिंह को किसने पीटा? आम आदमी पार्टी के लोगों ने क्यों पीटा?
ठीक है,
क्योंकि उसने टिकट के पैसे लिए। तो अब ये चर्चा तो विषय तो बनेगा ही।
हम्म,
शराब के पैसे अगर अरविंद केजरीवाल जी लेंगे, मनीष सिसोदिया जी लेंगे।
इस मुद्दे पर मैं आऊंगी। आप कह रहे हैं कि आखिर आम आदमी पार्टी के नेताओं को इस तरह से क्यों घेर रही है पब्लिक, इस सवाल पर मैं आऊंगी। राधिका खेरा भी इस वक्त हमारे साथ जुड़ चुकी हैं, आप प्रवक्ता हैं कांग्रेस पार्टी के, लेकिन उसके पहले रवि श्रीवास्तव जी, आपसे सीधा सा सवाल, ये जो वीडियो भीतर का सामने आया है जिसके बाद आम आदमी पार्टी की ओर से दलीलें रखी गई कि दरअसल उनको तो चोट लगी, इस वजह से फिजियोथेरेपी की सलाह दी गई है, इसलिए ऐसा वो कर रहे हैं, लेकिन अब जो BJP दावा कर रही है पॉक्सो एक्ट मामले में एक बच्ची से रेप के मामले में बंद कैदी है ये शख्स जिससे वो मसाज ले रहे हैं, क्या झूठ का सहारा ले रही है आम आदमी पार्टी जो BJP आरोप लगा रही है आप लोगों के ऊपर?
देखिए, BJP का काम सुबह से शाम तक आरोप लगाने का ही है और वो आज से नहीं लगा रहे हैं, पिछले पंद्रह दिन से ये ड्रामा चल रहा है। नए नए वीडियो आते हैं, नए नए स्टिंग आते हैं। ये लोग सुबह उठते हैं तो केजरीवाल को कोसते हैं, रात में सोते हैं तो केजरीवाल को कोसते हैं कि केजरीवाल ने ये कर दिया, केजरीवाल ने वो कर दिया। अरे भाई, आप ये तो बताओ कि पंद्रह साल में आपने क्या कर दिया? तीन तीन कूड़े के पहाड़ खड़े हुए हैं, तो MCD के स्कूलों की हालत खस्ता है, MCD की डिस्पेंसरी की हालत खस्ता है।
सर, इस वीडियो पर बताइए ना सच क्या है। पहले तो इस, इसके बारे में बात कर लें, उसके बाद बाकी मुद्दों पर हम बात कर लेंगे। इस वीडियो का सच क्या है, ये देश के सामने कैसे आएगा?
देखिए,
जिस रेंको नाम के शख्स का जिक्र बार बार BJP की ओर से किया जा रहा है, पॉस्को की धारा 6 और आईपीसी की धारा 376, 506, 509 के तहत आरोप है इस पर।
ये वीडियो आप
उस शख्स से वो मसाज करते हुए नजर आ रहे हैं, BJP ये बोल रही है।
देखिए, तिहाड़ जेल के अंदर किसी को अथॉरिटी नहीं है वीडियो शूटिंग करने की और उस वीडियो को लीगली और अनऑथेंटिक बाहर किसी को देने की। इस बात पर ईडी को नोटिस भी इशू हुआ कोर्ट से। और भी आपको मालूम होगा इन्होंने और भी स्टिंग पीछे दिखाए, उसके बारे में भी कोर्ट का स्पष्ट आदेश आ चुका है। पाँच चैनलों को नोटिस भी इशू हो चुके हैं कि सिवाय सीबीआई और
चले, कुछ तकनीकी दिक्कत आ गई है, फौरन मैं आपके पास आऊँगी। सिरसा साहब आप जवाब दीजिए, वो कह रहे हैं अंदर के वीडियो बाहर कैसे आ रहे हैं?
नहीं,
स्पष्ट बिल्कुल आदेश कोर्ट के हैं, मैं नहीं
ठीक है, मैं मैं लौट रही हूं, आपने जो आरोप लगाए हैं उस पर मैं जवाब ले लेती हूं।
अब यही बात है, अरविंद केजरीवाल जी एक,
कुछ तकनीकी दिक्कत आ गई थी, एक बार जवाब ले लेती हूं सिरसा साहब से।
आप,
वो कह रहे हैं जानबूझकर ये सब BJP करवा रही है, साजिश रचकर।
मैं हैरान हुई सुनकर ये कह रहे हैं कि चोर ने चोरी तो की, चोर ने चोरी तो की, अब इनका इल्जाम यह है कि चोर ने चोरी तो की, पर कह रहे हैं आपने वीडियो क्यों बना ली चोरी करते की? ये तो गलत बात है ना, आप चोरी करते कि वीडियो नहीं बना सकते। अब आप चोरी करोगे तो उसकी वीडियो नहीं बनेगी। अब ये हैरानगी की बात है, ये आदमी पॉस्को के जिसने बच्चे के साथ बलात्कार किया उसको फिजियोथेरेपिस्ट देकर क्लीन चिट दे रहे हैं और हम सवाल भी ना पूछें और उनकी वीडियो बाहर आए, ये कहें जी कि देखिए मालिश कराते की वीडियो क्यों आ गई। अरविंद केजरीवाल जी तो बिना वीडियो के सबूत लेके बैठ जाते थे, हम तो वीडियो सबूत के साथ लेकर बैठे कि देखिए क्या कर रहे हैं। और अब बड़ा स्पष्ट है क्यों कर रहे हैं। अरविंद केजरीवाल जी सत्येंद्र जैन को क्यों बचा रहे हैं? क्योंकि उनसे पैसे लेते हैं। जो पैसा सत्येंद्र जैन जी ने इकट्ठा किया, जो कोर्ट ने कहा कि इतनों करोड़ों रुपया इसने रिश्वत का सफेद करने की कोशिश की, वो पैसा किसको दिया?
हम्म।
अरविंद केजरीवाल जी को। इसी वरना अरविंद केजरीवाल जी जैसा आदमी कभी करप्ट आदमी के साथ इस तरह खड़ा हो जाएगा, बलात्कार करने वाले आदमी को फिजियोथेरेपिस्ट बताएगा और करप्शन करने वाले आदमी को कहेगा इसको भारत रत्न दो। ये तो मैं मानता हूं चित्रा जी, आप सच में बताना, अपने दिल पर हाथ रख के बताना, ये तो कभी आपने भी नहीं कल्पना की होगी, ये तो कभी आपने भी ख्वाब में भी नहीं सोचा होगा इतना बदल जाएंगे अरविंद केजरीवाल जी पैसे को लेकर। मैंने आपको याद कराया, मोहम्मद गद्दाफी जैसे लोगों जैसी मानसिकता रखेंगे कि बलात्कारियों से जाके सपोर्ट लेंगे और उनको फिजियोथेरेपी के सर्टिफिकेट दे देंगे और पैसे के लिए इस कदर चले जाएंगे कि सत्येंद्र जैन को कहेंगे कि इसको भारत रत्न दे दो, ये देश का सबसे महान आदमी है, क्योंकि ये बलात्कारी बच्चों से अपने पैर दबवाता है, उनकी सपोर्ट लेता है, उनको उनका साथ देता है।
हम्म।
ये तो कभी आपने भी नहीं कल्पना की होगी, या किसी भी आपके टीवी चैनल पर देखने वाले आदमी ने ये तो कभी कल्पना नहीं की होगी कि ऐसा बदलाव आ जाएगा राजनीति के अंदर।
ठीक है।